नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जेबीटी रिक्रूटमेंट हिमाचल प्रदेश के बारे में और साथ ही में बताने वाले हैं कि सुप्रीम कोर्ट की फैसला आ चुका है जिसमें बीएड धारकों को जेबीटी के टेस्ट के लिए एलिजिबल नहीं किया गया है। तो आप सभी को बता दें, यहाँ पे देखिए बीएड डिग्री धारकों को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। तो एनसीटी की जो गाइडलाइन थी उसको खारिज कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, अमान्य घोषित करार दे दिया गया क्योंकि काफ़ी समय से कोर्ट में केस भी चल रहा था। तो आपको बता दें तो अब पूरे देश भर में सिर्फ जेबीटी के लिए, सिर्फ जेबीटी वाले ही एलिजिबल है, जो कि प्राइमरी स्कूल में टीचर लगते हैं उसके लिए बीएड धारक एलिजिबल नहीं होंगे। हिमाचल प्रदेश में भी हाई कोर्ट में केस निलंबित था, आप सभी को पता है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश शिक्षा बोर्ड ने एलिजिबल करार दे दिया गया था बीएड वालों को भी टेट भरने के लिए, जेबीटी टेट के लिए एलिजिबल किया था, बट हाई कोर्ट ने इसमें फैसला नहीं दिया था तो ये निलंबित था। तो अब ये फैसला आने वाला है बहुत ही जल्द और हिमाचल प्रदेश में जितनी भी वैकेंट वैकेंसीज है जेबीटी वाली वो भी भरी जाएगी। जो कि रोहित ठाकुर है शिक्षा मंत्री, उन्होंने कहा है कि जेबीटी की वैकेंसी सब जल्द भरी जाएगी, ढाई हज़ार से ज़्यादा पद खाली है हिमाचल प्रदेश में, जल्दी तो वैकेंसी आने वाली है। तो बीएड वाले अब एलिजिबल नहीं रहेंगे जेबीटी टेट और जेबीटी टेस्ट के लिए, कमीशन के लिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।